हलो बच्चो मैं आरकेम हाजन ब्राइट अकेडमी और लर्निंग हब से तो बच्चो वो एक्जाम आखिर आ गया जिसका हम वे सब्री से इंतजार कर रहे थे SSC CHSL, Combined Higher Scandry Level Exam बच्चे जो लोग फॉर्स टाइम जो हैं SSC का एक्जाम दे रहे हैं जो first time eligible हुए हैं मैं उनको बताना चाहता हूँ कि SSC के दो major exams होते हैं graduate सी या plus 2 के लिए एक तो होता है Combined Higher Scandry Level Exam जिसमें plus 2 और graduate वाले सारे eligible हैं एक होता है SSC CGL, Combined Graduate Level Exam जो की जिसमें सरफ graduate eligible होता है तो क्योंकि ये plus 2 based exam है और काफी famous exam है इंडिया में Central Government में इसमें recruitment होती है तो आज जो है वीडियो जो है क्योंकि इसकी official notification अभी SSC की website पे 5th को ही आई है आज 7th है तो इसका हम एक वीडियो बनाके हम आज चेक करेंगे क्या eligibility है क्या exam pattern है क्या syllabus है सारा ठीक है तो बच्चों सबसे पहले देखते हैं कि SSC से और CHSL के अंदर कौन-कौन सी post होती है तो इसके अंदर विचे चार post होती है एक होती है लोर डिविजन clerk LDC की एक होती है आपकी joint junior secretariat assistant की JSA की एक होती है आपकी postal assistant और sorting assistant की एक होती है आपकी data entry operator की data entry operator में दो post है आजाती है इसमें एक data entry operator और एक data entry operator grade A और केम बच्चों के mind में जो first time दे रहे हैं कि सर इसकी job लगती है तो इसकी job लगती है various ministries, department, offices of the government of India central government में ठीक है तो आब हम देखते हैं इसका जो है important dates की exam जो है निकला है क्या इसकी last date है pre-exam कब होगा, tier 1 कब होगा, tier 2 कब होगा, tier 3 कब होगा तो बच्चे सबसे पहले जो है जो आपकी online application है 5-3 से start होगी आपकी और इसकी जो last date है 5 April है form fill करने की second जो है इसकी online जो आपने अगरा payment online करनी है तो form तो आपने भर दिया 5-4 तक अगर आपने payment एक गता दिन लेट भी कर सकते हो 7-4 तक है आपका जो date of computer base जो tier 1 exam है tier 1 की exam है 1 July से 26 July क्योंकि यह बहुत सरी dates पे होगा क्योंकि एक date पे नहीं होगा क्योंकि online exam है last बिचे जो tier 2 exam है descriptive paper जो है वो कब होगा 29 जो है September 2019 तो यह important date आगी इसकी जो है 5 April last date है और 7-4 जो है इसकी fee fill करने की date है और जो है जो exam है pre tier 1 bank में देखो tier 1 के pre कहते हैं SSC में tier 1 कहते हैं tier 1 का exam 1 July को है और 26 July के बीच में है और tier 2 है वो 39 सेप्टेμबर को है तो बच्चे age limit देख लेते हैं कौन कोन इसमें legible है तो बच्चे जो age है इसकी है 18 से 27 के बीच में और ये age कब होनी चाहिए आपकी 18 से 27 के बीच में 18 2019 को means 1 August 2019 को आपकी age जो है वो कितनी होनी चाहिए 18 और 27 के बीच में means not before 92 92 और not after 18 2001 next देखते हैं कि अगर मान लीजिए मैं किसी और general category में नहीं हूँ मैं किसी reserve category में हूँ तो क्या मुझे सर कोई age relaxation देगा SSE बिल्कुल देगा तो देखिए SCST category जो है SCST category में बच्चे 5 यर की relaxation है OBC category में 3 यर की relaxation है आपके जो physically handicap है उन में 10 यर की relaxation है जो आपके physical handicap OBC category के हैं ये unreserved हैं physically person with disability PWD होता है person with disability इनकी 10 यर है unreserved category की और PWD OBC category की 13 यर है और जो last है अगर PWD आप SCST category में है तो पंदरा साल है तो इसे साब से 5 साल 3 साल 10 साल 13 साल और 15 साल जो है इसकी is जो है relaxation है next देखते हैं की qualification क्या है देखिए क्योंवि CHSL जिसको हम combined higher secondary higher secondary होती है plus 2 तो इसमें सारे लोग जो plus 2 है वो सारे eligible है और plus 2 कब होने चाहिए आपकी जो plus 2 है वो एक अगस्त को means की आपकी plus 2 जो है वो एक अगस्त को complete होनी चाहिए तो इस बार जो भी बच्चे तो नॉर्मल जो plus 2 है जो LDC है JSA है PASA है DEO है ये सारे normal plus 2 वाला बच्चा लीजिवल अचाहिए किसी भी stream में आपने plus 2 करी है लेकिन जो बच्चे जो data interpreter है Comptroller and Auditor General of India इस department में in the office of Comptroller and Auditor CAG जिसको कहते है इसमें जो बच्चा है mathematics तो next बच्चे हम देखते हैं इसमें कि apply कैसे करना है क्योंकि online जो site है ये site है ssc.nick.in आप इसमें ध्यान से देखोगे ऐसे आपके interface खुल जाएगा ये third number पे 5 March को official notification आई है Combined High Secondary Level यहाँ पे जाके आप बच्चे इसको online apply कर सकते हो next अगर हम देखते हैं कि इसकी fee कितनी है sir पैसे जादा तो नहीं लगेंगे क्योंकि central government का है plus two base पे है सरकार ने इसकी बहुत ही कम fee रखी होती है सिर्फ 100 rupees है आप sir ये 100 rupees pay कैसे करने है बच्चे 100 rupees जो है आप pay कर सकते हो B map से 100 rupees आप pay कर सकते हो visa रूपे master card से 100 rupees आप pay कर सकते हो credit और debit card से और अगर आपके पास ये सारे mode भी नहीं है तो आप print निकालिए जो चलान का और SBA में जाके चलान में 100 rupees भरिए और आज बच्चे 7 March है और कल है Women's Day Happy Women's Day in Advance और Women's के लिए सरकार ने कर दिया कि Total Free कोई सोर पे आभी नहीं देना है आपने So Women Candidate और जो भी Reserve Category के SCST Category के Candidate हैं और Person with Disabilities हैं जो हमारी सरकार में हमारी Army में Army Air Force Navy में सर्विस कर रहे हैं Ex-Service Man जो है उन सब के लिए भी विच्चे कोई payment नहीं है सोर पे आभी नहीं देना है आपने 100% free form भरना है ठीक हैं तो अब हम देखते हैं ये सारा हो गया eligibility होगी, age होगी fee होगया, exam में क्या आना है exam में बच्चे 3 stages में paper होगा पहली stage होगी tier 1 objective paper computer base जो मैंने आपको बोला 1 जुलाई से 26 जुलाई के बीच में होगा अब इसमें 4 section है बच्चे कौन-कौन से English general intelligence means reasoning quantitative aptitude और general awareness कितने question आएंगे सर 25 पच्चिस आएंगे सबके लेकिन जो marks है वो 25 नहीं है, marks है 50-50 means paper कितने marks का हो गया 200 का question कितने आए 100 means एक question कितने marks का हो गया 2 marks का हो गया time कितना मिलेगा time मिलेगा 60 minutes वो ही SACCGL में मिलता है या bank के exam में मिलता है time is the main problem उसके लिए तो हम next video गलाएंगे कि त्यारी कैसे करनी है इस video में तो सरफ हम eligibility और pattern चेक करेंगे अब इच्चे इसमें ही हम देखते हैं कि tier 1 जो objective है multiple choice questions है और कहियों के mind में जो उत्तर प्रदेश में हैं या हिंदी वेल्ट में हैं मद्य प्रदेश में हैं बिहार में उनको लगता कि सर ये paper हिंदी में भी आएगा कि नहीं बच्चे बिल्कुल paper की जो language है वो हिंदी भी होगी और English भी होगी किन sections में इन तीनों section में obviously English तो English में ही रहेगी English तो हिंदी में आ जाएगी तो इन तीनों section में paper बाइलिंग्वल होएगा आपको Hindi और English दोनों में option मिलेगी next आ गया आपका negative marking होगी की नहीं होगी बिल्कुल होगी 1 4th negative marking है 0.50 क्योंकि 2 marks का question है तो 0.50 जिसको हम 1 4th negative marking कहते है next चेक करते हैं कि tier 1 हो गया tier 2 में क्या आएगा tier 2 बच्चे descriptive paper है objective नहीं है और यह online नहीं होगा यह pen and paper mode में होगा जिसके center जो है SSC आपको roll numbers आपके issue होएगे tier 2 के तो उसमें बताएगा descriptive paper होगा English और Hindi दोनों languages में आप दे सकते हो आएगा क्या slavus में slavus में आएगा एक तो S से लिखने को आएगा 200 से 204 words का और एक आपको बच्चे letter आएगा जिसको application यह letter हम कहते है 150 to 200 words की वही फिर repeat कर रहा हो यह दोनों है English और Hindi दोनों medium में और इसके जो marks है the minimum qualifying marks कर दिया tier 2 में 33% means 100 में से 33 लेने पड़ेंगे minimum qualify करने के लिए ऐसा नहीं है कि आपने tier 1 में ज़्यादा marks ले लिए और tier 2 में आपके 30 marks आए और आप बोलो कि हम मैं merit में consider कर लिया जाओँगा नहीं consider किया जाओगे आपको tier 2 में भी 33 minimum marks जो है वो लेने पड़ेंगे और आप एक दो important points जो है tier 2 जो है वो merit में include किया जाएगा means 100 जो 100 में जितने भी आपके maximum marks आप ले सकते हो लेने पड़ेंगे क्योंकि जो combined merit है tier 1 और tier 2 की बनेगी हलांकि SSC CHSL के paper में बच्चे एक और भी होता है tier 3 जिसको हम कहते है skill test यह typing test तो typing skill test जो typing test है यह qualify ही होता है qualifying nature का होता है later on जो है इसके अभी कोई date fix नहीं है जब tier 2 का result आजाएगा तो SSC आपको बता देगी कि आपका exam जो है यह कहाँ पे होना है इसमें जो है authorized agencies होती है SSC की वहाँ पे exam लिया जाता है typing का और यह test जो है वो qualifying nature का है means यह merit में consider नहीं किया जाएगा लेकिन आपकी typing skill जो है वो check की जाएगी और final selection जो है different ministries में different department में different offices में बच्चे किन की होएगी जो tier 1 और tier 2 की merit में आएगे उनके base पे जो है final selection होएगी अच्छा SSC ने अपनी site पे एक बहुत important बीच में लिखा है notification में कि आप last date को मत भरिये इस exam को website जो है हमारी server जो है वो heavy हो जाता है उस पे load तो आप please अभी फटा फट जो है 2-4 दिन के अंदर ही जो है इस form को भर दी जिये ताकि ऐसा नो की बाद में जो है server पे जागा load हो जो है आपको form जो है वो fill ना हो क्योंकि देखो 2017 के बाद जो है अब जाकर यह exam निकला है 2 साल की wait के बाद तो आप इसको miss मत करिए और last year की अगर देखो overall तो मैं वच्चे एक video अलग से बनाऊंगा कि कैसे आपने त्यारी करनी है कौन-कौन से topic आपने करने है लेकिन फिर भी अगर हम last year की cut-off देखें तो जो 2017 का जो exam हुआ था उसमें SC category की 122.50 ST की इतनी OBC की 139 unreserved की इतनी means 143.50 general category की और इनकी अलगलग category की इतनी इतनी merit गई थी अब आप लोगोंने क्या करना है बच्चे फटा फट अपने हथ्यार उठालो हथ्यार मतलब pen, pencil और अपनी books उठालो और जुट जओ इसकी त्यारी में All the best and again happy women's day for all the viewers Jai Hind